mai wnha nahi gaya tha, इस सेंटेंस की इंग्लिश जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए इस सेंटेंस को इंग्लिश में translate करते हैं। तो दोस्तों इस सेंटेंस के अंत में है गया था, यानी कि जब हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ या था करके आता है तो ऐसे सेंटेंस pastperfecttense के नियम से इंग्लिश में translate होते हैं। या फिर सेंटेंस होता कि मैं वहाँ नहीं जा चुका था, तब भी इसकी भी इंग्लिश एक ही बनती, जो कि इसकी इंग्लिश बनेगी, क्योंकि कार्य हो चुका था। यदि था नहीं रहता तो ये पास्ट इंडेफिनिट का होता। तो ये परफेक्ट का है तो पास्ट परफेक्ट के नेगेटिव सेंटेंस को इंग्लिश में translate करने का स्ट्रक्चर है। पहले सब्जेक्ट लिखेंगे मैं की इंग्लिश आई, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैड, फिर नॉट लगाएंगे, फिर लिखेंगे वर्ब का थर्ड फॉर्म। वर्ब है गया था यानी जाना की इंग्लिश गो, गो का थर्ड फॉर्म गॉन, फिर वहाँ की इंग्लिश लिखेंगे there, I had not gone there, mai wnha nahi gaya tha कि English I had not gone there. ऐसे और भी सेंटेंसेस का english translation वीडियो देखने के लिए इस चैनल के playlist में जाएं और playlist की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.